नमस्कार, मैं हूं अभिषेक त्यागी। gautam gambhir आएंगे, इस खिलाड़ी को आते ही कप्तान बनाएंगे। gautam gambhir जैसे ही आएंगे बहुत बड़ा फैसला उठाए करेंगे और भाई साहब कप्तान बदल देंगे। ये एक बहुत बड़ी खबर अंदर से सामने आ रही है, क्योंकि gautam gambhir ने साफ तौर पर BCCI को बोल दिया है कि जनाब मुझे फ्री हैंड छोड़ना, मेरे ऊपर कोई प्रेशर नहीं होना चाहिए, जो मैं फैसले लूं उसमें कोई मनमानी नहीं होनी चाहिए, वो माने जाने चाहिए। BCCI के सामने शर्त रख दी कि भाई साहब सपोर्टिंग स्टाफ मेरा होना चाहिए। अगर कोई कोच आते ही इतनी बड़ी शर्त रख दे BCCI के सामने, जो कि अभी तक नहीं हुआ है, कोई कोच इस तरीके की शर्त नहीं रखता है, लेकिन अगर gautam gambhir इतनी बड़ी शर्त रख सकते हैं BCCI के सामने आते ही कि भाई साहब पूरा सपोर्टिंग स्टाफ मेरी पसंद का होगा, तो भाई साहब ये भी बात पक्की है कि गंभीर के आते ही कप्तान भी उनकी पसंद का होगा। जो गंभीर चाहेंगे कप्तान वही होगा। अब सवाल यह खड़ा होता है कि गंभीर के आने के बाद कप्तान होगा कौन? गंभीर किस खिलाड़ी के बारे में सोच रहे हैं? आखिर गंभीर के दिमाग में क्या चल रहा है कि किस खिलाड़ी को कैप्टन बनाना चाहिए? गंभीर क्योंकि सबसे अलग सोचते हैं, गंभीर थोड़े से अग्रेसिव खिलाड़ी हैं, आपको पता है, तो उनको अग्रेसिव ही कप्तान चाहिए, अटैकिंग खिलाड़ी चाहिए, अटैकिंग कप्तान चाहिए। गंभीर थोड़ा सा हटकर सोचने वाले इंसान है, वो थोड़ा सा आ, मतलब अग्रेसिव सोचते हैं, तो जाहिर तौर पर गंभीर उसी तरीके का खिलाड़ी चुनेंगे। अब सवाल खड़े होते हैं कि गंभीर के दिमाग में कैप्टन के तौर पर कौन से नाम चल रहे हैं? तो खबर यह है कि गंभीर के दिमाग में कैप्टन के तौर पर तीन नाम चल रहे हैं। इन तीन खिलाड़ियों में से कोई एक गंभीर के आते ही कप्तान बन जाएगा। team india में बहुत बड़ा बदलाव होगा और गंभीर आते ही इन तीन में से किसी एक को कैप्टन बना देंगे। खासतौर पर अगर मैं बात करूं तो टी ट्वेंटी में यह सबसे बड़ा बदलाव आपको गंभीर के आते ही देखने को मिलेगा और ऐलान भी हो जाएगा। सबसे पहला जो नाम आ, सामने आ रहा है वो है श्रेयस अय्यर का। श्रेयस अय्यर इसलिए हो सकता है कि आप लोग नाराज हो, मुझसे इत्तेफाक भी ना रखें, लेकिन मैं बता देता हूं कि यह ऐलान हो सकता है, उसके पीछे की वजह समझिएगा। दरअसल आपको पता है कि गंभीर केकेआर में रहे हैं, केकेआर में श्रेयस अय्यर भी रहे हैं, श्रेयस अय्यर की कैप्टनसी में केकेआर जीती है और श्रेयस अय्यर ही वो खिलाड़ी थे जिसने दिल्ली को भी फाइनल में पहुंचाया था। तो गंभीर भली भांति जानते हैं कि श्रेयस अय्यर की कप्तानी कैसे, क्योंकि 2024 ने में गंभीर ने नजदीक से श्रेयस अय्यर की कैप्टनसी को देखा है। अच्छा वक्त भी आया, बुरा वक्त भी आया, केकेआर बुरे मैच भी हारी, अच्छे मैच भी हारी, चैंपियन भी बनी, तमाम चीजें देखी, श्रेयस अय्यर की कैप्टनसी के रणनीतियां भी देखी, उनकी चाल भी देखी, उनके समझ भी देखी, उनके बदलाव भी देखे, उनकी सलाह भी ली होगी गंभीर ने और उन्होंने दी भी होगी। तो जाहिर तौर पर श्रेयस अय्यर के बारे में गंभीर समझ गए होंगे कि आखिर ये खिलाड़ी किस तरीके का है और चैंपियन बनाकर आए हैं श्रेयस अय्यर अपनी टीम को, और अच्छे बल्लेबाज भी हैं, तेज गति से रन भी बनाना जानते हैं। तो श्रेयस अय्यर को एक मैच्योर खिलाड़ी भी होना चाहिए, क्योंकि रोहित और विराट चले जाएंगे तो कोई समझदार खिलाड़ी, कोई सीनियर खिलाड़ी टीम में होना भी चाहिए बल्लेबाजी में। तो जाहिर तौर पर श्रेयस अय्यर को मौका दिया जा सकता है, कैप्टन के तौर पर श्रेयस अय्यर को कैप्टन बनाया जा सकता है। गंभीर के आते ही श्रेयस अय्यर की टी ट्वेंटी टीम में वापसी हो सकती है, यह बहुत बड़ा बदलाव हो सकता है। उसके बाद में दूसरा खिलाड़ी जिस पर भरोसा जताया जा सकता है या फिर जिसे कैप्टन बनाया जा सकता है वो है नीतीश राणा।
नीतीश राणा भी केकेआर में रहे हैं, गंभीर के साथ खेले भी हैं, गंभीर उनको जानते हैं, भली भांति समझते भी हैं और दिल्ली में भी रहे हैं। तो जाहिर तौर पर गंभीर और नीतीश राणा ने 2023 में अपनी कप्तानी में अच्छा किया भी था, दिल्ली के कप्तान थे तब भी अच्छा किया था, अब डोमेस्टिक में यूपी के कप्तान है वहां भी अच्छा किया है। तो जाहिर तौर पर नीतीश राणा के ऊपर भी भरोसा जताया जा सकता है। अगर श्रेयस अय्यर के ऊपर नहीं जताया गया तो नीतीश राणा आपको नए कैप्टन के रूप में नजर आ सकते हैं, खासतौर पर टी ट्वेंटी की अगर मैं बात करूं तो। उसके बाद में तीसरा खिलाड़ी जिसको कप्तान बनाया जा सकता है, आ, मुझे ऐसा लगता है जहां तक, वो है संजू सैमसन। संजू सैमसन ना केवल टी ट्वेंटी के अच्छे बल्लेबाज, हालांकि जब जब टीम इंडिया में आते हैं उसका फायदा उठा नहीं पाते हैं। सवाल बहुत खड़े होते हैं संजू सैमसन के ऊपर कि भाई साहब आप आईपीएल में तो अच्छा करते हो, लेकिन जब टीम इंडिया में आते हो तो आप उस मौके को भुना नहीं पाते हो। लेकिन गंभीर जानते हैं यार इस खिलाड़ी के अंदर क्या समझ है, क्या सोच है, क्योंकि जब से ये खिलाड़ी राजस्थान में आया है इसने राजस्थान की टीम को एक अलग लेवल पर ले जाकर खड़ा कर दिया, एक अलग मैच्योरिटी के साथ कप्तानी करते हैं, समझ है उनको, ज्यादा बोलते नहीं है, गंभीर की तरह चुप रहते हैं, ज्यादा रिएक्शन देते नहीं है संजू सैमसन। समझ क्रिकेट की है, विकेट के पीछे विकेट कीपर अगर होता है कैप्टन तो एक अलग तरीके से देखता है डीआरएस को, फैसलों को अलग तरीके से देखता है। और गंभीर इस बात को भली भांति जानते हैं क्योंकि धोनी के साथ वो खेल चुके हैं। तो गंभीर भी चाहेंगे कि एक विकेट कीपर कप्तान ऐसा मिल जाए जो बिल्कुल चुपचाप रहे, ज्यादा ना बोले, ज्यादा रिएक्शन ना दे, ज्यादा फील्ड पर हाय तोबा ना करे, उस तरीके की, क्योंकि गंभीर भी उस तरीके के खिलाड़ी रहे हैं। तो गंभीर की जो फेवरेट लिस्ट है उसमें संजू सैमसन का नाम भी है। तो जाहिर तौर पर ये तीन वो खिलाड़ी हैं जिनको आते ही गंभीर कप्तान बना सकते हो। टीम इंडिया में आते ही टी ट्वेंटी में खासतौर पर बदलाव आपको नजर आएगा, क्योंकि रोहित शर्मा टी ट्वेंटी नहीं खेलेंगे, लगभग लगभग पक्की बात है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद। तो ऐसे में कप्तान कौन होगा? अब सब नौजवान खिलाड़ी हैं, तो शायद गंभीर इन तीनों में से किसी एक को कप्तान बना सकते हैं। आपका क्या मानना है, रोहित के बाद टी ट्वेंटी विश्व कप के बाद कौन टी ट्वेंटी का कप्तान बनना चाहिए? इनमें से तीन में से कौन? कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा क्योंकि अपडेट मिलते रहेंगे। Thank you very much.